हाय गाइस, मैं हूं रेखा चौधरी और स्वागत है आप सभी का CUET by Studentkhabri के नए वीडियो में। तो यार आज की ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है जिन्होंने जिनका सपना है डीयू कॉलेजेस में एडमिशन लेने का, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डीयू के ही एक off campus college, coed college की बात करने वाले हैं, वो है Keshav Mahavidyalaya. जी हाँ, बात करेंगे इसके रिव्यूज की, पॉजिटिव नेगेटिव, स्टूडेंट्स का क्या कहना है, प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज कितनी अच्छी हैं, फैकल्टी कैसी है एंड एवरीथिंग अबाउट it. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यार किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले यहाँ पर हमारी सबसे टॉप मोस्ट प्रायोरिटी होती है कि उसके बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा सा जान लिया जाए। जी हाँ, तो सबसे पहले यहाँ पर Keshav Mahavidyalaya के एस्टैब्लिशमेंट ईयर की बात करें तो वो है 1994, ज्यादा पुराना कॉलेज ही नहीं है। बात करें कोएड कॉलेज ये है, उसके बाद ऑफ कैंपस कॉलेज है, वेल नोन रेप्यूटेड डीयू कॉलेजेस में से एक है। एफिलिएशन की बात करें तो यूनिवर्सिटी ऑफ Delhi डीयू से ये एफिलिएटेड है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो लोकेशन है वो है न्यू Delhi. चलिए आगे अगर हम बात करें यहाँ पर इसकी मेन वेबसाइट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। कैंपस एरिया की बात करें तो 10 एकड़ में ये जो है भव्य और विशाल कैंपस जो है यहाँ पर फैला हुआ है। आगे एनआईआरएफ की रैंकिंग की बात करें, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क की अगर हम बात करें तो यहाँ पर Keshav Mahavidyalaya को 93rd रैंक यहाँ पर हासिल है। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर थोड़ी सी कनेक्टिविटी की, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो सबसे पहले यहाँ पर जो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है वो कौन सा है, पीतमपुरा जो मेट्रो स्टेशन है। उसके बाद नियरेस्ट रेलवे स्टेशन की अगर हम बात करें तो वो है Sabzi Mandi railway station. Nearest airport जो है आपका वो है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो Keshav Mahavidyalaya के काफी पास पड़ जाता है। तो यहाँ पर कनेक्टिविटी हमने देखी। उसके बाद एक्सपेक्टेड कट ऑफ की अगर हम बात करें यहाँ पर तो आप देख सकते हैं कि आपकी कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ्स हैं वो यहाँ पर दे रखी हैं। किसके लिए, Keshav Mahavidyalaya के लिए। जैसे बात करें जनरल यूआर अनरिजर्व्ड कैटेगरी की अगर हम बात करें तो वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो है 380 से 400 के बीच में। जी हाँ, ये एग्जैक्ट कट ऑफ नहीं है पर एक्सपेक्टेड है कि इनके अराउंड या आसपास जो है Keshav Mahavidyalaya में कट ऑफ रहने वाली है according to your category. OBC category की बात करें तो यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो है 380 टू 390। तो इसी तरह से ये जो कट ऑफ है आप ये भी एक बार देख सकते हैं और नोट कर सकते हैं। चलिए आगे कोर्सेज ऑफर्ड, कौन कौन से कोर्सेज जो हैं यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं, किन किन कोर्सेज में आप एडमिशन ले सकते हैं, उन सभी कोर्सेज के बारे में एक बार बात कर लेते हैं। सबसे पहले है यहाँ पर 3 year under graduate UG programme CBCS और LOCF। उसके बाद यहाँ पर है 1 ईयर का डिप्लोमा कोर्स जो यहाँ पर ऑफर किया जाता है। उसके बाद यहाँ पर एक 1 ईयर सर्टिफिकेट कोर्सेज भी ऑफर किए जाते हैं। इसी के साथ यहाँ पर एक एड ऑन कोर्स है जो कुछ नया है, add on course in radio broadcasting, इसकी ड्यूरेशन रहती है 40 आवर्स, जो कि एक शॉर्ट ड्यूरेशन कोर्स है। आगे हम बात करें यहाँ पर और दूसरे कोर्सेज की अगर हम बात करें, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं बी कॉम ऑनर्स है या बीएससी ऑनर्स कंप्यूटर साइंस है, उसके बाद बीएससी ऑनर्स इलेक्ट्रॉनिक्स है, इसी के साथ बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स है एंड सो ऑन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सभी जो कोर्सेज हैं यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं किसमें, Keshav Mahavidyalaya में। चलिए आगे अगर हम बात करें यहाँ पर नेम ऑफ कोर्सेज की, तो ये कुछ डिप्लोमा कोर्सेज हैं, जैसे diploma course in German, German language हो गया या diploma course in French language हो गया। तो यहाँ पर आप एडमिशन क्राइटेरिया या एलिजिबिलिटी भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे कि मैं बात करूं diploma courses in German language की, तो यहाँ पर जो नंबर ऑफ सीट्स है वो है अराउंड 25। और यहाँ पर बात करें एलिजिबिलिटी की, एडमिशन क्राइटेरिया की, तो यहाँ पर बोला गया है candidates who have passed the certificate examination of Delhi University. जी हाँ, डीयू के सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन को पास करने वाले स्टूडेंट्स जो हैं इस course diploma course in German language के लिए एलिजिबल होते हैं। इसी के साथ यहाँ पर एक strictly in order of merit of the respective certificate course जो है, मेरिट लिस्ट जो होती है सर्टिफिकेट कोर्स की, उसके अकॉर्डिंग जो है आपका यहाँ पर कोर्स के लिए आप एनरोल कर सकते हैं। इसके बाद इसी तरह से सेम होता है diploma course in French language, इसमें भी करीबन 25 सीट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं और एडमिशन एलिजिबिलिटी की बात करें तो वो भी लगभग लगभग सेम है। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर जैसे सर्टिफिकेट कोर्स की अगर हम बात कर ले जर्मन लैंग्वेज में या सर्टिफिकेट कोर्स की अगर हम बात कर ले फ्रेंच लैंग्वेज में, तो यहाँ पर जो सीट्स होती हैं, नंबर ऑफ सीट्स हैं 50। दोनों ही कोर्सेज में यहाँ पर जो सीट्स अवेलेबल है वो है 50। और यहाँ पर जो एडमिशन क्राइटेरिया है उसकी अगर हम बात करें तो ये कह रहा है कि on the basis of aggregate marks obtained in last examination pass, चाहे वो ग्रेजुएशन हो पोस्ट ग्रेजुएशन हो, तो उसमें अराउंड मिनिमम आपके जो है 50% मार्क्स जो है यहाँ पर रिक्वायर्ड है। Same goes with the certificate course in French language. जी हाँ, यहाँ पर भी आपकी जो है 50 सीट्स अवेलेबल हैं। और जैसा कि हमने पहले बात की add on course in radio broadcasting, यहाँ पर ये जो कोर्स है इसके लिए भी यहाँ पर 25 सीट्स अवेलेबल है। इसी के साथ क्राइटेरिया की बात करें तो वो है first come first serve basis पे आपका जो यहाँ पर है एडमिशन पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। आगे अगर हम बात करें सीट मैट्रिक्स की, तो यार सीट मैट्रिक्स की अगर हम बात करें, सबसे पहले यहाँ पर short term add on course on radio broadcasting जो स्पेसिफिक कोर्स है इसके लिए जो नंबर ऑफ सीट्स है वो है अराउंड 20 सीट्स यहाँ पर अवेलेबल है। इसके बाद आप देख सकते हैं certificate courses in French German language और वापस diploma courses in French German language, तो यहाँ पर जो है अराउंड आपके सर्टिफिकेट कोर्सेज के लिए 50 सीट्स अवेलेबल है और डिप्लोमा कोर्स के लिए यहाँ पर आपके पास 25 सीट्स अवेलेबल होती हैं।
आगे अगर हम बात करें यहाँ पर नेम ऑफ द कोर्स दिया गया है और उसके अराउंड यहाँ पर जो है आपके यहाँ पर सीट्स कैटेगरी वाइज जो सीट्स हैं यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो आप यहाँ पर सारे कोर्सेज देख सकते हैं, जैसे कि बीकॉम ऑनर्स हो गया या बीएससी ऑनर्स कंप्यूटर साइंस हो गया या बीएससी ऑनर्स इलेक्ट्रॉनिक्स। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो आपकी कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में डिफरेंट सीट्स यहाँ पर अलॉट कर दी गई हैं। तो एक बार आप इसको भी नोट कर सकते हैं, ये चीज़ भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का नाम CUET by Studentkhabri. चलिए आगे चलते हैं। आगे अगर हम बात करें फीस स्ट्रक्चर की कि क्या क्या कैसा इसका फीस स्ट्रक्चर रहने वाला है, किस कोर्स के लिए कितनी फीस रहने वाली है, उसकी भी अगर हम बात करें यहाँ पर, तो सबसे पहले है यहाँ पर जो रेडियो ब्रॉडकास्टिंग जो शॉर्ट टर्म कोर्स है, शॉर्ट ड्यूरेशन, तो उसके लिए जो एनुअल फी रहने वाली है वो रहने वाली है आपकी सेवन थाउजेंड। इसके अलावा सर्टिफिकेट कोर्सेज इन फ्रेंच और जर्मन लैंग्वेज, तो यहाँ पर जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं उनके लिए फिफ्टी फाइव हंड्रेड और जो आउटसाइड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एट्टी फाइव हंड्रेड जो है यहाँ पर ये फीस रहने वाली है। डिप्लोमा कोर्सेज की बात करें तो फ्रेंच और जर्मन लैंग्वेज के लिए यहाँ पर जो फीस रहने वाली है वो रहने वाली है टेन थाउजेंड। जी हाँ, यहाँ पर सर्टिफिकेट कोर्सेज के लिए है फिफ्टी फाइव हंड्रेड और डिप्लोमा कोर्सेज के लिए यहाँ पर टेन थाउजेंड जो है फीस फीस स्ट्रक्चर में बताई गई है। आगे अगर दूसरे कोर्सेज की अगर हम बात करें यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर की, तो यहाँ पर जो आप देख सकते हैं जो कोर्सेज बताए गए हैं, जैसे कि बीकॉम ऑनर्स है, बीएससी ऑनर्स कंप्यूटर साइंस है या बीएससी प्रोग्राम मैथमेटिकल साइंस हो गया, बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज, तो ये सभी जो कोर्सेज हैं इनके लिए यहाँ category wise general, OBC, EWS और दूसरी कैटेगरी कैटेगरीज हो गई हैं जैसे पीडब्ल्यूडी, एससी, एसटी, इन कैटेगरीज के हिसाब से यहाँ पर ओवरऑल फीस स्ट्रक्चर आपका बताया गया है according to the course, according to the category, तो वो भी आप एक बार यहाँ पर देख सकते हैं। आगे अगर हम बात करें प्लेसमेंट्स की, जाहिर सी बात है किसी भी कॉलेज किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने से पहले हमारा जो सबसे बड़ा प्रायर पॉइंट होता है, टॉप मोस्ट पॉइंट, वो यही होता है कि यार प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज कितनी अच्छी होंगी, कैसी अपॉर्चुनिटीज होंगी, हाई होंगी, लो होगी, मीडियम होगी, तो वो सबके बारे में भी एक बार जान लेते हैं। Keshav Mahavidyalaya के प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज हाईएस्ट पैकेज की अगर हम बात करें तो 21.5 एलपीए यहाँ का हाईएस्ट पैकेज है। एवरेज पैकेज है 5.15 एलपीए। टॉप रिक्रूटर्स की बात कर लें यहाँ पर डी शो, डिलाइट, करने, जोमैटो, ईवाई, विप्रो और बैंक ऑफ अमेरिका यहाँ के जो हैं टॉप रिक्रूटर्स रहे हैं प्लेसमेंट्स के अंदर। चलिए आगे अगर हम बात करें फैसिलिटीज की कि कॉलेज में कौन कौन सी फैसिलिटीज यहाँ पर अवेलेबल हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एटीएम मशीन है, वेल डेवलप्ड गार्डन्स हैं, वाईफाई है, फर्स्ट एड रूम है, barrier free infrastructure for special need students, यहाँ पर ये सभी फैसिलिटीज आपको देखने को मिल जाती हैं। थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑडिटोरियम है जिसमें आप देख सकते हैं state of the art auditorium है यहाँ पर। और यहाँ पर जो है ओवरऑल कैपेसिटी की बात करें, सिटिंग कैपेसिटी की, तो वो है 800 पर्सन एरिया जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं 2569 स्क्वायर मीटर का यहाँ पर एरिया है, फुल्ली एयर कंडीशनड है और ये तमाम तरीके की चीजें आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑडिटोरियम के अंदर। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर माशाल्लाह बहुत ही सुंदर एम्फी थिएटर की पिक्चर्स भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर ब्यूटीफुल एम्फी थिएटर यहाँ पर दिया गया है। और अगर यहाँ पर हम बात करें ऑल्सो नेक्स्ट अगर देखें हम लोग यहाँ पर, तो यहाँ पर और कौन सी फैसिलिटीज यहाँ पर बताई गई है। कैफेटेरिया भी यहाँ पर है। Cafeteria at Keshav Mahavidyalaya provides great food at affordable prices. तो यहाँ पर एक सुंदर सा कैफेटेरिया भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट गर्ल्स हॉस्टल है यहाँ पर, कैपेसिटी uh, है यहाँ पर 78 स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर कैपेसिटी है, तो ये भी आपको देखने को यहाँ पर मिल जाता है। आगे अगर हम बात करें लाइब्रेरी की, तो यहाँ पर आप पिक्चर्स देख सकते हैं। ये यहाँ पर जो है Keshav Mahavidyalaya की लाइब्रेरी है। लेबोरेटरीज की यहाँ पर बात करें, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सब लेबोरेटरी पिक्चर्स हैं। उसके बाद ये ये सभी जो पिक्चर्स हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं Keshav Mahavidyalaya. उसके बाद यहाँ पर साइकोलॉजी लैब भी यहाँ पर आपके लिए प्रोवाइड की गई है। जी हाँ, फैसिलिटीज में से एक है साइकोलॉजी लैब। इसके बाद यहाँ पर ये सेमिनार हॉल है। स्पोर्ट्स की अगर हम बात करें, table tennis, carrom board, chess और ये सभी जो है यहाँ पर स्पोर्ट्स के लिए फैसिलिटीज जो है यहाँ पर तमाम तरह की फैसिलिटीज इनेबल्ड है। उसके बाद यहाँ पर ई इनेबल्ड क्लासरूम्स की बात करें, ऑडियो विजुअल कंट्रोल सिस्टम जो है यहाँ पर अवेलेबल है सारे क्लासरूम्स के अंदर। इसके अलावा सोसाइटीज की अगर हम बात करें किसी भी कॉलेज के लिए, तो सोसाइटीज बहुत इंपॉर्टेंट टर्म होता है किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए, किसी भी कॉलेज के लिए। तो यार यहाँ पर ऐसा देखा गया है कि Keshav Mahavidyalaya की काफ़ी एक्टिव सोसाइटीज रही हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं नंबर वन यहाँ पर है national service scheme which is NSS। इसके बाद है यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पिक मैकै, और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एनुअल कल्चरल फेस्टिवल भी होता है जिसका नाम है यहाँ पर है ट्रिस्ट। जी हाँ, इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें कुछ स्पेसिफिक चीज़ों की, जैसे कि कॉलेज मैगजीन हो गई या विमेंस डेवलपमेंट सेल हो गई, तो ये सभी तमाम तरीके की चीज़ें, तमाम तरीके की फैसिलिटीज यहाँ पर अवेलेबल है। एक एनवायरनमेंट क्लब है जिसका नाम प्रकृति है, बहुत ही प्यारा सा नाम दिया गया है यहाँ पर एनवायरनमेंट क्लब को, प्रकृति इसका नाम है। The entrepreneurship development programme cell यहाँ पर मौजूद है। आगे अगर हम यहाँ पर बात करें, इसके अलावा स्टूडेंट एंटरप्रेन्योरशिप जो सेल है उसको बोला गया है इनेक्टस। उसके बाद यहाँ पर फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट सेल भी मौजूद है जिसका नाम है निवेश। और उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर एक स्टूडेंट यूनियन भी है जिसे Keshav Mahavidyalaya स्टूडेंट यूनियन भी कहा गया है।
उसके बाद यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट स्टूडेंट्स सेल भी है और इसके साथ साथ यहाँ पर डिपार्टमेंटल सोसाइटीज भी आपको देखने को मिल जाती है। कल्चरल सोसाइटीज की बात करते हैं, कैसी कितनी एक्टिव है कल्चरल सोसाइटीज, तो यहाँ पर बात करें सबसे पहले आप देख सकते हैं Advaita the western dance society यहाँ पर जो है आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर अद्वैता नाम से वेस्टर्न डांस सोसाइटी भी है। उसके बाद यहाँ पर है नृत्यांग जो इंडियन डांस सोसाइटी है, इसी के साथ शेड्स थिएटर सोसाइटी है और अनहद एक म्यूजिक सोसाइटी भी यहाँ पर मौजूद है। चलिए आगे है यहाँ पर डिबेटिंग सोसाइटी भी है, पोएट्री सोसाइटी है, वाग्मिता जिसे कहते हैं, आर्ट सोसाइटी है और इसी के साथ यहाँ पर फोटोग्राफी सोसाइटी भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये तमाम तरह की कल्चरल सोसाइटीज जो एक्टिव सोसाइटीज हैं वो आपको यहाँ पर ओवरऑल देखने को मिल जाती हैं। अब रिव्यूज की बात कर लेते हैं, स्टूडेंट्स का क्या कहना है ओवरऑल Keshav Mahavidyalaya के बारे में, उनके क्या ओपिनियंस हैं, उनकी क्या फैक्ट्स हैं, थॉट्स हैं, उनके क्या आइडियाज हैं इस university को लेकर, तो उसके बारे में भी हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं। In spite of being one of the newly established college, it has performed well in terms of placements. देखिए काफी नया है वैसे तो 1994 का कॉलेज है, तो यहाँ पर इन टर्म्स ऑफ प्लेसमेंट्स और रैंकिंग की अगर हम बात करें एनआईआरएफ रैंकिंग की, तो जैसे कि हमने देखा नाइन्टी एट्थ रैंक जो है कॉलेज को मिला हुआ है। काफी गुड फैकल्टी है, नॉलेजेबल है, काफी एक्सपीरियंस्ड है, सेटिस्फैक्ट्री इंफ्रास्ट्रक्चर है। यहाँ पर आपको बहुत ही भव्य और विशाल इमारत जो है कैंपस ओवरऑल देखने को मिलेगा, 10 एकड़ में फैला हुआ है और साथ में ग्रीन कैंपस है, पोल्यूशन फ्री कैंपस है, यहाँ पर अफोर्डेबल फीस है यहाँ पर और कई सारी फैसिलिटीज हैं, जैसा कि हमने पहले देखा सोसाइटीज हैं या कल्चरल इवेंट्स हैं, तो ऑल ओवर जो है यहाँ पर पॉजिटिव रिव्यूज जो हैं स्टूडेंट्स के आए हैं। इसके अलावा no negative reviews, okay nice. Keshav Mahavidyalaya, तो ये था ओवरऑल आपका Keshav Mahavidyalaya. इससे रिलेटेड और कोई क्वेरी है और कोई डाउट है और कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Again Telegram channel CUET by Studentkhabri को ज्वाइन करना मत भूलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और CUET से रिलेटेड और तमाम तरीके की वीडियोस के लिए don't forget to subscribe CUET by Studentkhabri.
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.